नमस्कार। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जजों की नियुक्ति कैसे हो, इसको लेकर इस समय काफ़ी बड़ा विवाद छिड़ा हुआ है और इस विवाद की जड़ में है कोलेजियम सिस्टम। तो क्या है कोलेजियम सिस्टम, कहाँ से आया, संविधान में ये है या नहीं है, और संविधान सभा ने जब संविधान बन रहा था तब इसको किस तरह से इस पूरे मामले को लिया, ये बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट नितिन मेश्राम जी। नितिन मेश्राम जी, आपका स्वागत है।
Thank you so much thank you so much
शुरू से ही शुरू करते हैं नितिन जी,
sir.
कोलेजियम सिस्टम क्या है और कहाँ से आया?
Collegium system means जजों का एक कमेटी है। uh, जैसे हाई कोर्ट में भी है, सुप्रीम कोर्ट में भी है, बट हाई कोर्ट के कोलेजियम को बहुत लिमिटेड पावर है और सुप्रीम कोर्ट का कोलेजियम अल्टीमेट है। सुप्रीम कोर्ट में पाँच जजेस जो है, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और उनके जो सीनियर मोस्ट चार जजेस, ये लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि इस देश में सुप्रीम कोर्ट में कौन जज बनेगा। और चीफ जस्टिस के आ, मामले में चीफ जस्टिस खुद डिसाइड करते हैं। और हाई कोर्ट के जो जजों की नियुक्ति है उसके लिए हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और दो जजेस ये सिर्फ प्रपोजल भेजते हैं सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम के तरफ। और सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम तीन जजों का उस केस में होता है, जो चीफ जस्टिस और दो सीनियर मोस्ट जजेस। और फिर इसके साथ साथ इसमें एक प्रावधान भी है कि यदि पांच जो शुरुआती पांच जजेस है उसमें यदि कोई व्यक्ति आ, कोई जज चीफ जस्टिस नहीं बन रहा है और छठवां या सातवां या आठवां कोई जज chief justice future chief justice है, तो उसको भी उस कॉलेजियम में रखा जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट है।
राइट
थर्ड फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि सपोज कॉलेजियम में कोई मेंबर उस राज्य का नहीं है जिस राज्य में हाई कोर्ट के जज बनाए जा रहे हैं, तो उस राज्य का कोई दूसरा जज जो सुप्रीम कोर्ट में होता है तो उसको कंसल्टी जज करके रखा जाता है, ये कंसल्टी होगा।
राइट तो इसका मतलब मैं अगर इसको सरल शब्दों में कहूँ तो जजों की एक कमेटी जज बनाती है, ये है कोलेजियम सिस्टम, और ये कमेटी सरकार को अपनी सिफारिश भेजती है। नितिन साहब, ये जो जजों की कमेटी है, कोलेजियम जिसको आप कह रहे हैं या कहा जाता है, ये जो सिफारिश भेजता है, क्या इसको मानना सरकार के लिए ज़रूरी है?
सुप्रीम कोर्ट ने 93 में एक जजमेंट दिया जो नौ जजों का जजमेंट है। उस जजमेंट में उन्होंने कहा कि हमने जो इंटरप्रिटेशन प्लेस किया है वो आर्टिकल 214 के ऊपर है, 124 के ऊपर और 217 के ऊपर है। और हमने जो इंटरप्रिटेशन प्लेस किया है वो लॉ ऑफ द लैंड है। तो सेक्शन आर्टिकल 74 जो कॉन्स्टिट्यूशन में है उसके तहत काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मतलब प्राइम मिनिस्टर और उसके मिनिस्टर्स प्रेसिडेंट को एड एंड एडवाइस करते हैं। प्रेसिडेंट इनके मर्जी से चलता है।
राइट।
तो जब वो प्रेसिडेंट को बताएंगे तो जो हमने लॉ बताया है वो ही लॉ बताना होगा। इसका मतलब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि हमने जो बताया है वो फाइनल है और इसी को आपको लागू करना पड़ेगा, उसमें दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है।
राइट राइट तो इसका मतलब हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के जजों की कमेटी जिसको चाहेगी वही जज बनेगा हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में, और अगर वो नहीं चाहती है तो कोई जज नहीं बनेगा। ये कोलिजियम सिस्टम है मोटे तौर पर कि जजों की एक कमेटी देश में हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट में जजों को नियुक्त करेगी। नितिन साहब, थोड़ा मैं अब इस पीछे की तरफ जाना चाहूँगा कि ये सिस्टम आप बता रहे हैं कि 1993 के सेकंड जजेस केस में आया और ये वहाँ के बाद की व्यवस्था है। इससे पहले कि संविधान की ओरिजिनल पोजीशन क्या है, कहाँ किस तरह से जजों की नियुक्ति की व्यवस्था संविधान ने की है?
संविधान में दो बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविज़न हैं। पहला है 124 क्लास टू, जिसके तहत जजों की सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति की जाती है, और 217 एक के तहत हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति की जाती है। 124 जो है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोविज़न है, वही प्रोविज़न जनरली हाई कोर्ट के लिए भी अभी फॉलो किया जा रहा है। उसमें देखा जा रहा है कि तीन इम्पॉर्टेंट या चार इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहली इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जजों की नियुक्ति प्रेसिडेंट करेगा, संविधान में लिखा है प्रेसिडेंट करेगा, लेकिन तो नियुक्ति करते समय वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, मतलब देश के चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के जज, एन नंबर ऑफ जज, मतलब जिसको चाहे, ऐसा नहीं कि पहले दूसरे तीसरे को, वो उसके मर्जी में जो जज लगता है उसको वो कंसल्ट करेगा, दस को करेगा, पाँच को करेगा, एक को करेगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को भी करेगा, और इनको कंसल्ट करके वो इनकी नियुक्ति करेगा।
ठीक है, पहली बात। हम्म
हाई कोर्ट के मामले में एक एडिशनल चीज़ यह है कि वो chief justice of high court को और गवर्नर ऑफ द स्टेट, अब गवर्नर ऑफ द स्टेट जो है वहाँ की गवर्नमेंट है, क्योंकि वो एड एंड एडवाइस के आधार पर उधर चलता है, तो गवर्नर ऑफ स्टेट को कंसल्ट करेगा और उसके बाद में वो नियुक्ति करेगा।
नहीं राइट
नियुक्ति अपने हाथ से सील एंड साइन उसके हाथ से उसको प्रेसिडेंट को करना है, ये कॉन्स्टिट्यूशन का प्रोविज़न है।
राइट इसमें क्या उनके लिए ये ज़रूरी है कि कंसल्टेशन ले ही या परामर्श ले, ऐसा क्या ये परामर्श लेना मैंडेटरी किया गया है या एज ही डिम्स फिट टाइप का मामला है कि वो चाहे तो ले परामर्श?
ये कहा है कि चीफ जस्टिस और अन्य जज इनको कंसल्ट करना चाहिए और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को जब वो सुप्रीम कोर्ट के दूसरे जज बना रहे हैं तो उसमें कंसल्टेशन करना प्रेसिडेंट के ऊपर बंधनकारक है।
राइट
प्रेसिडेंट को कंसल्ट करना ही चाहिए।
ओके तो अगर आप ये कह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन की ओरिजिनल पोजीशन ये है कि राष्ट्रपति चीफ जस्टिस या राज्यों के मामले में हाई कोर्ट के मामले में गवर्नर से परामर्श करेगा, विचार विमर्श करेगा, चर्चा करेगा, कंसल्टेशन करेगा, तो ये कंसल्टेशन तो फिर बाध्यकारी या उन, उनको उन पर कोई मजबूरी तो प्लेस नहीं करता है।
हाँ।
फिर कॉन्स्टिट्यूशन की ओरिजिनल पोजीशन तो ये हुई कि राष्ट्रपति जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के परामर्श से काम करता है वो जजों को नियुक्त करेगा और अगर वो उचित समझेगा तो जजों की राय लेगा। तो ये इस मामले में तो राष्ट्रपति या एग्जीक्यूटिव की सुपरमेसी स्थापित है। क्या आप इसको इस तरह से देखते हैं कि ये एक वैलिड एक व्यवस्था थी जिसको कि सेकंड जजेस केस में बदल दिया गया?
सेकंड जजेस केस ने संविधान को उल्टा टांग दिया है। जैसे संविधान था उसको उल्टा टांग दिया है, क्योंकि प्रेसिडेंट के जो पावर्स थे वो प्रेसिडेंट के पावर्स अब प्रेसिडेंट एक्सरसाइज नहीं कर सकते। पांच कारण है उसमें। पहला कारण यह है कि प्रेसिडेंट को खुद होकर ये शुरू करना था, प्रोसेस शुरू करना था।
तो प्रोसेस शुरू करना था,
अब प्रेसिडेंट उस प्रोसेस को शुरू नहीं कर सकता, कॉलेजियम उसको शुरू करेगा, जजों की कमेटी जो है उसको शुरू करेगा।
जजों की कमेटी शुरू करेगी कि किसको जज बनाना है।
हाँ, I think this is the significant departure भी है और मुझे लगता है ये कम्प्लीटली कॉन्ट्ररी रिवर्सल है।
डिपार्चर रिवर्सल भी है।
हाँ, complete reversal of the constitution है।
राइट
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यह है इसमें कि प्रेसिडेंट आर्टिकल 74 के तहत एड एंड एडवाइस से बाउंड है। अब वो एड एंड एडवाइस जो है वो पावर कॉलेजियम जजों की कमेटी ने अपने पास ले लिया है। प्राइम मिनिस्टर का जो पावर है वो चला गया है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का पावर चला गया है, लेकिन वो पावर अभी जजों के द्वारा एक्सरसाइज किया जा रहा है। तो प्रेसिडेंट को कौन एड एंड एडवाइस कर रहा है? तो जजों की कमेटी कॉलेजियम कर रहा है।
जबकि संविधान की ओरिजिनल व्यवस्था ये है कि उसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करेंगे।
प्राइम यस। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि जब प्रेसिडेंट ये कंसल्ट कर रहा था शुरुआती दौर में, तो वो अपने मर्जी से चीफ जस्टिस को तो करता ही था, लेकिन अपने मर्जी से कई सारे जजों को करता था, कई सारे जजों को करता था।
राइट
और हो सकता है कि वो ये करते समय इनफॉर्मली कई और दूसरे भी स्टेक होल्डर है उनके साथ भी कंसल्ट करता होगा।
और वो उसका जो ओपिनियन है वो तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स डिसाइड कर रहा था। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के पास कई सारे इनपुट्स होते हैं, कई सारे नेता होते हैं।
भाई हाँ।
तो ये जो उसकी मर्जी के लोगों को, जजों को जो कंसल्ट करने का पावर है वो छीन लिया गया है,
मतलब कंसल्टेशन का एरिया बहुत नैरो कर दिया गया कि इन्हीं पाँच लोगों से आपको बात करनी है या चीफ जस्टिस से ही बात करनी है, आप सारे बाकी इनपुट्स का आपके लिए कोई मतलब नहीं रहा।
बहुत नैरो करके। ये यस, इनफैक्ट बात भी नहीं हो रही है।
जी।
ये लोग जो कर, ये जो कॉलेजियम क्या करता है कि लिस्ट भेज देता है, तो लिस्ट भेज देने की वजह से कोई कंसल्टेशन नहीं है।
फिर फिर कुछ तो कुछ करने को बचता ही नहीं,
इनफैक्ट इसमें कंसल्टेशन वाला जो पॉइंट है वो ही ख़त्म हो चुका है।
वही खत्म हो गया है।
और चौथी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो राज्यों की हाई कोर्ट्स है उसमें जो जजों की नियुक्ति की जा रही थी उसमें गवर्नर को कंसल्ट करने का जो पावर था वो इलिमिनेट कर दिया है।
यस,
गवर्नर को कंसल्ट करने का कंप्लीट इलिमिनेशन है। और ये कंप्लीट इलिमिनेशन की वजह से प्रेसिडेंट का सॉवरेन पावर कि जजों को नियुक्ति करते समय गवर्नर को कंसल्ट करना है वो अलावा ऑब्लिटरेट कर दिया गया है। तो वो मुझे लगता है चेक एंड बैलेंस कंप्लीट।
ये चेक एंड बैलेंस भी खत्म हो गया फिर तो ये।
कभी गवर्नर ये कह सकता है कि ये जो चीफ जस्टिस आप हमारे तरफ भेज रहे हैं, ये चीफ जस्टिस को ये लैंग्वेज नहीं आती।
हाँ, तो ये परामर्श तो करने की गुंजाइश ही खत्म हो गई।
यस, सपोज आप इंक्रीजिंगली आप मद्रास में ऐसे जज को भेज रहे हैं जहाँ उसको मद्रासी नहीं आती, तमिल नहीं आती, और तमिल नहीं आने की वजह से क्या होता है कि जो बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो स्पेसिफिकली उसके लिए ट्रांसलेट किए जाते हैं।
हाँ, तमिल नहीं आती उसको,
हालाँकि हालाँकि इंग्लिश लैंग्वेज है, लेकिन तो बहुत जब जज करते हैं आप तो बहुत सारी चीज़ें रीजनल भी होती है।
समय लगता है इसमें। और वही आप आप कोनोटेशंस होते हैं लैंग्वेज की अपनी एक, मतलब कई बार उसको समझने का एक तरीका भी होता है। और इवन
यस, और पांचवी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो कंप्लीट प्रोसेस है, ये प्रोसेस में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रोल है वो रोल सिर्फ अभी पोस्ट मास्टर बन गया है कि जजों ने एक चिट्ठी आई और आप उनकी सिग्नेचर लेके इसको पब्लिश कर दो, अपॉइंटमेंट कर दो।
चिट्ठी आई आप आगे पहुंचा दो।
तो ये पांच इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसकी वजह से मुझे लगता है कि ये कंप्लीट रिवर्सल है, और ये रिवर्सल बहुत ही मुझे लगता है कि सिग्निफिकेंट है।
एक चीज़ मैं इसमें और समझने की कोशिश करूंगा कि अब आप इस आर्गुमेंट को जजेज की तरफ से हम देखते हैं, जजों ने क्या आर्ग्यू किया कि क्यों जो पुराना सिस्टम चला आ रहा था या संविधान की जो ओरिजिनल पोजीशन है वो सही नहीं है और हम अपने हाथ में जजों की नियुक्ति को ले रहे हैं। तो सेकंड जजेज केस में जो जजों की सर्वोच्चता स्थापित की गई उसके पीछे क्या आर्गुमेंट था उनका, जजों का क्या आर्गुमेंट था?
जजों के आ, दो तीन बहुत इम्पोर्टेंट आर्गूमेंट है जिसको कंसीडर करना चाहिए। हालाँकि वो संवैधानिक नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसको देखना चाहिए। उनका कहना है कि ये जो अपॉइंटमेंट प्रोसेस है वो पार्टिसिपेटरी है, मतलब प्रेसिडेंट को जब बाध्य किया गया है कि वो चीफ जस्टिस से बात करेंगे ही, जजों से बात करना बाध्य नहीं है, लेकिन चीफ जस्टिस से बात करना बाध्य है, तो उसकी वजह से जब ये बाध्यता है तो इसका मतलब यह है कि प्रेसिडेंट के चीफ जस्टिस के ओपिनियन को प्राइमेसी है।
राइट
और उन्होंने कहा है कि ये प्राइमेसी बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। उन्होंने ये कहा दूसरी बात कि हम लोग जो है किसको पावर अपॉइंटमेंट का है इसको टेस्ट नहीं करते।
राइट वो तो राष्ट्रपति के ही हाथ में रह गया।
हाँ, उन्होंने कहा है कि ये राष्ट्रपति का पावर है और हम लोग उसको डिनाई नहीं कर रहे हैं, लेकिन तो राष्ट्रपति के मुकाबले हम बेहतर जगह पे सिचुएटेड हैं और हम लोग जानते हैं कि बेहतर कौन व्यक्ति जज बन सकता है। और उसकी वजह से सिस्टम का मतलब यह है कि जब ये पार्टिसिपेटरी सिस्टम बनाया गया है, इंटीग्रेटेड पार्टिसिपेटरी प्रोसेस बनाया गया है, तो इस प्रोसेस को बेहतर तरीके से चलाने के लिए हम ज़्यादा सूटेबल है, क्योंकि ये जो वकील जो लोग जज बन रहे हैं ये लोग हमारे कोर्ट में हाजिर होते हैं और ये हाजिर होते हैं और उसके वजह से हमको उनके बहुत सारी चीज़ें पता है।
राइट आर्ग्यू करते हैं। राइट
तो ये लोग जब प्रेसिडेंट बनेगा तो शायद ये उसके पास नहीं रहेगी, लेकिन हम यदि बनाएंगे तो हमारे पास रहेगी। तो बेहतर सिस्टम, अच्छे जज, अच्छे कॉम्पिटेंट वाले जज, फियरलेस जज, इनको बनाना है तो ये अधिकार हमारे पास होना चाहिए। ये दूसरा आर्गुमेंट उन्होंने दिया है। तीसरा आर्गुमेंट उन्होंने ये दिया है कि यदि हम इसको ये करेंगे, खुद जजों की नियुक्ति करेंगे, तो इससे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी बना रहेगा और separation from the executive government of the judiciary वो भी बना रहेगा।
राइट सेपरेशन ऑफ पावर रहेगा।
और उसकी वजह से जो है कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्जेक्टिव, उनका कहना है कि independence and separation of judiciary ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्जेक्टिव है, तो उसको अचीव किया जा सकता है।
राइट
ये बहुत तीन सिग्निफिकेंट आर्गुमेंट्स उन्होंने दिए हैं।
नितिन साहब, थोड़ा और अब पीछे चलते हैं। अभी हमने 93 डिस्कस किया, 50 में कॉन्स्टिट्यूशन आया, उसके बाद की एक व्यवस्था थी और 93 के बाद की एक व्यवस्था है, प्री कोलेजियम और पोस्ट कोलेजियम। मैं अब ये जानना चाहता हूँ कि जब जजों की नियुक्ति किस तरह से हो, इसको लेकर जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, संविधान सभा में जब संविधान बन रहा था, तो किस तरह की बहस हुई और किसकी सर्वोच्चता रहे, सरकार या राष्ट्रपति की या फिर जजों की, तो इसको लेकर क्या बहस हुई और किस तरह से चली, क्या ये इसकी थोड़ी आप हिस्टोरिकल एक व्याख्या मुझे अगर दे सकें।
कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जो हम 124 आर्टिकल कह रहे हैं उसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ड्राफ्ट आर्टिकल 103 था। इसके इसको लेकर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 23 मई और 24 मई उन्नीस को एक बड़ा डिस्कशन हुआ जिसमें काफ़ी लोग शामिल हुए। और जो प्रोविज़न था 49
तेईस और चौबीस मई 1949 ये आप लोग वेबसाइट्स पर, इंटरनेट पर ये इन तारीख के साथ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डालकर आप चेक कर सकते हैं कि बहस एक्चुअली किस रूप में और उसकी डिटेलिंग अगर आप जानना चाहें तो। जी नितिन साहब।
यस सो उस तारीख को इनफैक्ट आपके पास फिजिकल कॉपी है तो वॉल्यूम एट में ये अवेलेबल है।
राइट
um, यदि uh, उस समय ये बातचीत हो रही थी कि जजों की नियुक्ति बहुत सिग्निफिकेंट एरिया है।
राइट
किसी भी डेमोक्रेसी में जजों की नियुक्ति करना एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है क्योंकि उससे रूल ऑफ लॉ बरकरार रहता है, उससे लोगों को न्याय मिलता है जो कि गारंटी है कॉन्स्टिट्यूशन की। और जब एक्सेसिव पावर इस्तेमाल करता है स्टेट तो जुडिशियरी उसको प्रोटेक्ट कर सकता है। और अपने कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 32 है जो सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में 226 में फंडामेंटल राइट्स का बचाव करने का पावर दिया गया है, तो वो स्टेट के अगेंस्ट है।
राइट
तो ऐसी स्थिति में जब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स का कॉम्पोजिशन डिसाइड हो रहा था तो तीन चार इंपॉर्टेंट घटनाएँ हुई। के T Shah, professor K T Shah member थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के। उन्होंने कहा कि ये जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ये कम्प्लीटली सरकार से अलग होने चाहिए। उनका कहना था कि Supreme Courts and High Courts in this country shall be wholly independent and separate from the executive and legislature of the state and the parliament.
right
इससे ये इसके लिए अलग से एक प्रोविजन ही जो 102 ए नाम का आर्टिकल वो इंट्रोड्यूस कर रहे थे, तो आज वो 124 ए होता या फिर 123 ए होता, तो उसको जो है वो इंट्रोड्यूस किया उन्होंने, अमेंडमेंट लाया उन्होंने अमेंडमेंट लाया।
अमेंडमेंट के शेप में अमेंडमेंट लाए।
उनका कहना कि सेपरेशन एंड इंडिपेंडेंस ये दो चीज़ों के लिए लाया था।
राइट राइट
उसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने डिबेट किया, बल्कि इस मामले में अंबेडकर उनसे बहुत नाराज़ हो गए। उन्होंने कहा कि जो सेपरेशन और इंडिपेंडेंस हमने दिया है वो ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन में है और वो लिखित प्रोविजंस में है, अब अलग से इस चीज़ को लाने की क्या ज़रूरत है। उसकी वजह से वो काफ़ी नाराज़ हो गए। उस अमेंडमेंट के ऊपर 23 मई के ऊपर बातचीत हुई और 23 मई को उस अमेंडमेंट को वॉइस वोट से रिजेक्ट कर दिया गया, डिक्लाइन हुआ वो।
राइट
आ, ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है। फिर दूसरे मद्रास के एक मेंबर थे बी पोकर साहिब, उन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशन में की जो 124 आर्टिकल है उसमें जो वर्ड कंसल्टेशन है उसके लिए उन्होंने एक प्रोविज़न इंट्रोड्यूस किया और दूसरा एक प्रोविज़न इंट्रोड्यूस किया कि जजों का नॉमिनेशन करने का power Chief Justice of India के पास होना चाहिए।
लगभग वो कॉलेजियम जैसी व्यवस्था की बात वो कर रहे थे पोकर साहब की जो राष्ट्रपति के पास अधिकार है वो अधिकार जजों के पास जाए।
एब्सोल्युटली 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 है
ये एक्चुअली पोकर साहब जो कर रहे थे वो
हाँ उनका वो कहना था कि जजों की नियुक्ति चीफ जस्टिस करना चाहिए।
राइट
और इसको लेकर उन्होंने अमेंडमेंट लाया था। उनका अमेंडमेंट का कहना ये था कि जो एग्जिस्टिंग आर्टिकल है इन कंसल्टेशन विथ, इसको लेकर उन्होंने अमेंडमेंट किया था कि ये वर्ड हटा दो और ये जो है कॉन्करेंस वर्ड डाल दो। तो कंसल्टेशन के जगह पे सहमति।
मतलब परामर्श की जगह सहमति से। हाँ, मतलब जज जज की सहमति से ही नियुक्ति हो ये। तो ये तो कोलिजियम सिस्टम ही हुआ।
एब्सोल्युटली तो ये कॉलेजियम सिस्टम ये पोकर पोकर साहिब ये का कहना ये था कि कॉन्करेंस रहेगा और जजों की नियुक्ति का प्रस्ताव ही chief justice of India initiate करेगा, जो अभी वाला सिस्टम है।
अब ये व्यवस्था है।
तो ये सिस्टम को बेसिकली ये चीफ जस्टिस ऑफ़ इंडिया को वेटो पावर देने का अधिकार था, वेटो पावर है ना।
Right right
मतलब प्रेसिडेंट कुछ भी करना चाहे तो चीफ जस्टिस मना कर देता है तो जज की नियुक्ति नहीं होगा, जैसे अभी कॉलेजियम है। उस अमेंडमेंट को जब ये अमेंडमेंट पेंडिंग थी ही तो दूसरे मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के महबूब अली बेग, उन्होंने और एक अमेंडमेंट लाया कॉन्स्टिट्यूशन में और उसमें भी उन्होंने कंसल्टेशन वर्ड को कॉन्करेंस में बदलने के लिए अमेंडमेंट लाया।
right
चीफ जस्टिस का कॉन्करेंस से ही जजों की नियुक्ति की गई, की जाएगी। इसको लेकर अंबेडकर ने बहुत लंबा भाषण किया है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में और उन्होंने कहा है कि तीन प्रपोजल टाइप के मेरे पास इस समय कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में आए और पहला प्रपोजल यह है कि चीफ जस्टिस के कॉन्करेंस से जजों की नियुक्ति होनी चाहिए और उसको उन्होंने एक्सप्लेन करते हुए कहा कि यदि हम लोग चीफ जस्टिस के कॉन्करेंस से यदि ये जजों की नियुक्ति करेंगे तो चीफ जस्टिस को वेटो पावर देने का होगा, जो कि हम प्रेसिडेंट को भी नहीं दे रहे, जो कि हम प्रेसिडेंट को भी नहीं दे रहे हैं।
right right right
और चीफ जस्टिस कितना भी अच्छा आदमी हो, he is a man of all the feelings, all the sentiments and all the feelings, है ना।
या ये ये वर्ड उन्होंने यूज़ किया है कॉन्स्टिट्यूएंट बाबा साहब ने कि आ, सारी वो खामियाँ जो किसी व्यक्ति में हो सकती हैं वो चीफ जस्टिस में भी हो सकती हैं।
हाँ हाँ हो सकती है। और उन्होंने कहा है कि होती है, उन्होंने तो कहा है होती है।
उसको वीटो पावर देना हम्म, होती है।
तो all the sentiments, all the feelings and उसके जितने भी जो प्रिजुडाइसेस है,
बल्कि उन्होंने ये भी कहा शायद आगे चल के कि डेंजरस प्रोपोजिशन हो सकता है ये बहुत खतरनाक स्थिति हो सकता है।
हाँ यस, मतलब उन्होंने कॉलेजियम को डेंजरस प्रपोजिशन कहा है कि यदि जजों की नियुक्ति ऐसा यदि हम वेटो पावर चीफ जस्टिस को दे देंगे तो it will be a dangerous.
जी यस खतरनाक होगा।
दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात उन्होंने आगे कहा कि इंडिपेंडेंस और securing their separation from the executive and the parliament, ये जो हम स्कीम बता रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में उसी में है।
राइट
इसके लिए चीफ जस्टिस को हमें अलग से अपॉइंटमेंट का पावर देने की जरूरत नहीं है।
नहीं।
तो उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बेसिकली क्या किया कि दो चीज़ें की, कंसल्टेशन को उन्होंने कॉन्करेंस मानने से मना कर दिया,
और ये पूरे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने खारिज किया।
खारिज किया है कंसल्टेशन।
राइट तो एक तरह से कोलेजियम सिस्टम को भारत की संविधान सभा खारिज कर चुकी है पहले ही मतलब।
यस, उन्नीस सौ उनपचास में ही जब संविधान लगभग संविधान बन ही रहा था तभी खारिज कर दिया है।
उनचास में ही यस
और इम्पोर्टेंट इसमें बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे ये लगती है कि जब ये देख रहे थे तो उनको लग रहा था कि हम जो व्यवस्था बनाना चाहते हैं डेमोक्रेसी की, और बड़े-बड़े स्टालवर्ट लोग थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, मैं आपको कह रहा हूँ कि दे वर ऑल हीरोज, मतलब कि सेल्फलेसली काम कर रहे थे।
यस बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Yes जवाहरलाल नेहरू सरदार पटेल के एम मुंशी पट्टाभी सीतारमैया टी टी के मतलब सारे बड़े बड़े लोग मतलब ये सब कृपा बड़े सब महत्वपूर्ण लोग थे you know बाबा साहब ये सब।
मुझे यस, जे बी कृपलानी वगैरह, ये सारे जो बड़े-बड़े लोग ये थे, महत्वपूर्ण लोग थे। के टी शाह भी एक बड़े व्यक्ति थे उसमें, और उस पूरे देश भर से राजेंद्र प्रसाद हेड कर रहे थे।
और राजेंद्र प्रसाद लीड कर रहे थे इतने महत्वपूर्ण और लॉ के बड़े जानकार लोग थे ये सब।
हाँ यस, और I tell you most of them were barristers, है ना।
yes
अब बहुत सारे लोग बैरिस्टर्स थे। तो ऐसी स्थिति में इंग्लैंड से पढ़कर आए थे नेहरू वगैरह थे।
जयपाल सिंह मुंडा ये सब विदेश से पढ़ के ऑक्सफोर्ड वगैरह से पढ़ के आए हुए लोग।
हाँ जय, हाँ Jaipal Singh Munda himself was a barrister I think, है ना।
या
स्पोर्ट्समैन तो थे, बैरिस्टर्स भी थे।
आईसीएस भी फिर बने वो।
हाँ, तो ऐसी स्थिति में इन लोगों ने जब डिसाइड किया कि जो इंडिपेंडेंस और सेपरेशन खारिज खारिज किया, और इंडिपेंडेंस एंड सेपरेशन जो जुडिशियरी का है वो हमने जो बताया है वही है, वही है, इसके आगे नहीं है।
इन लोगों ने मिलकर खारिज किया कोलिजियम सिस्टम को एक तरह से। इस इसके अंदर है। नहीं है।
और इंडिपेंडेंस एंड सेपरेशन इसी से होगा, अलग से कुछ करना नहीं है।
राइट
तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट, और उन्होंने कहा कि यदि अलग से आप कुछ करोगे, जैसे कंसल्टेशन को कॉन्करेंस में बदलोगे, तो that will be a dangerous proposition and that will be something of like giving a veto power जो हम प्रेसिडेंट को भी नहीं दे रहे।
तो एक तरह से कोलेजियम सिस्टम जो आया वो उसको हम एक खतरनाक पोजीशन मान सकते हैं।
बहुत खतरनाक,
अगर हम कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट को देखें तो हम एक मतलब खतरनाक रास्ते पर हैं इस समय।
बहुत खतरनाक, पिछले तीस साल से हम खतरनाक रास्ते पर चल रहे हैं। और इसीलिए देखिए, जब संविधान सभा जब बोल रही थी कि ये खतरनाक रास्ता है, हम देख रहे हैं कि करोड़ों केसेस पेंडिंग हो गई।
यस काफ़ी पेंडेंसी बढ़ी है इस बीच में।
लोगों का यस, लोगों का जो विश्वास है न्यायपालिका के ऊपर वो ख़त्म हो चुका है।
कितनी कंट्रोवर्सीज आ रही हैं इस समय कोलेजियम सिस्टम की वजह से।
लोग जजों को गाली दे रहे हैं, जजों के खिलाफ ओपनली बोल रहे हैं।
कई स्टेट से अपील केसेस आ ही नहीं रहे हैं। बहुत सारे स्टेट्स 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 स्टेट से अब अपील के केस आ ही नहीं रहे सुप्रीम कोर्ट तक।
हाँ, ये ये भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है।
वो स्टेट में ही वो चीज़ों को रिजॉल्व कर लेना चाह रहे हैं।
सोचिए, ये एक चीफ जस्टिस को सिर्फ एक छोटा सा पावर देने की वजह से देश का कितना नुकसान हुआ। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ये सोचा कि इस देश में बेंचेस यदि बनाने हैं तो चीफ जस्टिस उसका एक इनिशिएट करेगा proposal and with the consent of the president प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उसके सुप्रीम कोर्ट के अलग अलग बेंचेस बनाएगा। ये कॉन्स्टिट्यूशन में one twenty nine I think article है, उसमें है। आज तक चीफ जस्टिस ने उस पावर को इस्तेमाल नहीं किया for his some extraneous considerations कह सकते हैं या what ever that is, but जबकि उसकी बहुत डिमांड है।
तो बेंचेज बन ही नहीं रहे। यस
साउथ इंडिया से तीन हज़ार किलोमीटर से लोग आ रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, यदि आप कोची मतलब केरला यदि जा रहे हैं फ्लाइट से तो ऑलमोस्ट आप जो है उतने पीरियड में बैंकॉक चले जा रहे हैं, या फिर आप उतने पीरियड में कहीं दूसरे कंट्री।
तो लिटिगेंट्स वहाँ से दिल्ली आता है, यहाँ होटल में ठहरता है, एक अनकंफर्टेबल सिचुएशन में लैंग्वेज के बैरियर्स का सामना करता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की बेंच दक्षिण भारत में नहीं स्थापित की गई।
हाँ यस यस हाँ। नहीं है, नहीं है जी। कितना डिमांड है आंध्रा में डिमांड है,
ये हाँ डीएमके ने तो इसको बाकायदा इसको पार्लियामेंट में भी उठाया है। पी विल्सन का मैं एक पत्र भी देख रहा था कि उन्होंने भी सरकार से भी मांग की है कि बेंच स्थापित किया जाए, लेकिन वो हो नहीं पा रहा है, क्योंकि जजेस सुप्रीम कोर्ट इसको कर नहीं रहा है।
हाँ हो नहीं रहा है। आप सुप्रीम कोर्ट में दूसरी भी समस्या देखिए कि जब वो केरला से आ रहा है या तमिलनाडु से आ रहा है तो ऑलमोस्ट वो दूसरे कंट्री जाएगा, इतना डिस्टेंस कवर कर रहा है। यदि ट्रेन से आ रहा है, राजधानी जैसी एक्सप्रेस में भी आएगा तो 48 आवर्स लग रहा है उसको, और इतना करने के बाद भी सुप्रीम कोर्ट में उसको एंट्री नहीं है। उसकी केस सुनने के लिए बहुत जद्दोजहद करना पड़ रहा है, और उसमें भी उसका जो होना चाहिए उस तरह का सेटिस्फैक्शन कि मैं आया,
प्रोसेस जो है उसमें वो 90 परसेंट दिनों में एक डेट लेकर चला जाएगा।
मोस्ट लाइकली मोस्ट लाइकली इस तरह का, क्योंकि पेंडेंसी इतना है, सेवेंटी टू थाउजेंड सुप्रीम कोर्ट में केसेस पेंडिंग है।
मोस्ट ज़्यादातर केसेस में इतना ज़्यादा है।
तो इसीलिए जो डेंजरस प्रपोजिशन कह रहे थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, हम लोग उसके आगे निकल चुके हैं।
वहाँ हम पहुँच गए।
मुझे लगता है कि अभी ये वर्ज ऑफ कोलैप्स के ऊपर है। Judiciary is on a collapse
वही जिस तरह कंट्रोवर्सी लगातार आ रही है।
है ना। हाँ, इसीलिए गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट जब तक नियुक्ति कर रहा था, देखिए 1993 तक कोई पेंडेंसी नहीं था देश में।
यस
इनफैक्ट जब 1993 में जिस दिन ये कॉलेजियम का जजमेंट आया, ये within the period of six या सेवन मंथ्स आया है केस फाइल करने के।
हम्म
अब आप देखिए कि ईडब्ल्यूएस का केस को कितना दिन लगा है, वो भी बहुत हंगामा होने के बाद उसको सुना गया,
तीन कई केसेस में तो लिटिगेंट मर जा रहे हैं, फैसला नहीं आ रहा है।
मर जा रहे हैं। <laughs> ठीक है, तो वहाँ कभी कोई पेंडेंसी नहीं था सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में कोई पेंडेंसी नहीं था। और आप देखेंगे कि जैसे बॉम्बे हाई कोर्ट है, आपको कह रहा हूँ कि बॉम्बे हाई कोर्ट में यदि आपकी 30-40 नंबर पर यदि आइटम पर नंबर पर केस है तो आपने कोर्ट में नहीं जाना है, वहाँ सुनवाई नहीं होती, वो केस निकलेगी ही नहीं, आएगा ही नहीं, निकलेगा ही नहीं।
हम्म मालूम आए आएगा ही नहीं वहाँ तक, नंबर ही नहीं आएगा।
ये बहुत ही मतलब आई टेल यू, मैं कोर्ट का अपमान नहीं करना चाहता, बट मैं बता रहा हूँ कि Bombay high court is a chronically ill, बहुत सीरियसली इल है। और बॉम्बे हाई कोर्ट ही नहीं, देश के ऐसे कई हाई कोर्ट है जो बहुत बीमार स्थिति में है।
नहीं, इस पर तो खैर सुप्रीम कोर्ट ने भी चिंता जताई है जो पेंडेंसीज का मामला है और इसको लेकर सरकार की तरफ से तो लगातार बात आती है, पार्लियामेंट में बहस हो चुकी है। तो मुझे लगता है कि इसमें न्यायपालिका के अपमान की कोई बात नहीं है। उनको इस सिस्टम को राष्ट्रपति महोदय ने खुद अभी बोला है कि जो पेंडेंसी इसकी वजह से छोटे छोटे केस में थप्पड़ मारने के केस में लोग ज़िंदगी भर जेल में रह जाते हैं, क्योंकि अगर परिवार उसको छुड़ाने जाएगा तो उसका घर और बर्तन बिक जाते हैं।
खुद बोला है।
तो ये तो मतलब एक राष्ट्रीय चिंता की विषय का विषय है पेंडेंसी।
नई सिस्टम में आप देखेंगे साहब कि नई सिस्टम में जब कॉलेजियम जब से आया है तब से jail has become a law and bail has become an exception.
तो जिस तरह से कोलिजियम सिस्टम इवॉल्व हुआ, संविधान की पूरी भावना, संविधान सभा की पूरी भावना के खिलाफ, और बाबा साहब ने इस पर जिस तरह की चिंता जताई, इसको लेकर आप जिस तरह से इस पूरे मामले को देख रहे हैं, तो हम लोग अब यही एक आम नागरिक के तौर पर कामना कर सकते हैं कि सरकार और न्यायपालिका इस मामले को लेकर अपनी एक कोई सुसंगत राय बनाएगी, क्योंकि न्यायपालिका की एक बहुत बड़ी भूमिका है इस पूरे सिस्टम में। नितिन साहब, मैं आपकी आखिरी टिप्पणी चाहूँगा खास करके इस मुद्दे पर कि जो कोलिजियम सिस्टम इवॉल्व हुआ, ये कॉन्स्टिट्यूशनल जो उसकी भावना या मॉरलिटी को लेकर जिस तरह से आप इसको देखते हैं, कैसे आप इस पूरे मामले को कंक्लूड करना चाहेंगे?
मुझे लगता है कोलेजियम सिस्टम कोलेजियम सिस्टम जो आया है वो कोई लॉ या फिर कॉन्स्टिट्यूशन के इंटरप्रिटेशन से नहीं आया है।
आपके कंक्लूडिंग आर्गुमेंट्स।
कोलेजियम सिस्टम इस देश में जो social balance of the governing system है उससे आया है। तो जो गवर्निंग क्लास है उसको लग रहा था कि उसका बैलेंस ख़त्म हो रहा है और उसके पास एक इंस्टीट्यूशन चाहिए था। जैसे पार्लियामेंट में आप देखेंगे कि इंक्रीजिंगली डाइवर्सिटी बढ़ रही थी, तो डाइवर्सिटी बढ़ रही थी, सोशल कंपोजिशंस चेंज हो रहा था पार्लियामेंट का। तो इस देश में रूलिंग क्लास है, उनको लग रहा था कि ये हमें सिग्निफिकेंटली थ्रेट पहुंचाएगा, देश बहुत डाइवर्स हो जाएगा, लोकतंत्र आ जाएगा। तो उससे बचने के लिए उन्होंने पार्लियामेंट को कंट्रोल करने के लिए आ, सुप्रीम कोर्ट को अपने कब्जे में ले लिया। और उसके बाद में आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट का कॉम्पोजिशन जो बदल रहा था वो अचानक से फिर रिवर्स हो गया, अचानक से उसको रिवर्स कर दिया गया।
राइट,
और उसके बाद में बहुत खतरनाक जजमेंट्स आए सुप्रीम कोर्ट से, जो इस देश में डाइवर्सिटी और लोकतंत्र के लिए बड़े खतरनाक साबित हुए।
जिस पर बात बार बार सुप्रीम संसद को उनको बदलने के लिए या ठीक करने के लिए कानून भी बनाने पड़े। तो शुक्रिया नितिन जी, आप मुझे लगता है कि कोलेजियम सिस्टम क्या है, कैसे आया, इसके बारे में आप लोगों को जानकारी मिल पाई होगी। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस कार्यक्रम को देखा, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.